डीबगिंग तकनीकें। कुछ कारण जिनसे आप टारगेट मशीन पर परीक्षण नहीं कर सकते, ज़्यादा यदि कोई हो, एक प्रोग्राम फेल या विफल हो जाता है, डेवलपर मैनुअली फेलियर के कारण को ढूंढता है, डेवलपर ढूंढना जारी रखता है, डेवलपर दोष को फिक्स करता है। प्रारंभ में टेस्ट करें, टारगेट तैयार नहीं होगा या पूरी तरह स्टेबल नहीं है। अपवाद सहित सभी कोड की एक्सरसाइज करें, रियल अवस्था में एक्सरसाइज मुश्किल हो सकता है। पुनः प्रयोग के योग्य रिपीटेबल परीक्षण विकसित करें। टारगेट के माहौल में करना मुश्किल है और बार-बार समान बग हिट करने की संभावना कम है। टेस्ट या परीक्षण का रिजल्ट स्टोर करें। टारगेट के पास रिजल्ट स्टोर करने के लिए डिस्क ड्राइव नहीं है। बेसिक तकनीकें। बाईं तरफ के टारगेट सिस्टम hardware इंडिपेंडेंट या मुक्त software, scaffold P code, hardware पर आधारित या dependent code, HW। Test system यानी ऑन होस्ट दाहिनी तरफ पर, hardware इंडिपेंडेंट कोड एक समान, स्कैफोल्ड रेस्ट, स्कैफोल्ड सॉफ्टवेयर में सभी फंक्शनैलिटी प्रदान करता है और टारगेट सिस्टम के hardware डिपेंडेंट और hardware कंपोनेंट की तरह hardware को कॉल करता है, उनके लिए सिमुलेटर की तरह। एम्बेडेड सिस्टम इंटरप्ट ड्रिवन होते हैं, इसलिए टेस्ट इंटरप्ट पर आधारित होते हैं। इंटरप्ट रूटीन को दो कंपोनेंट्स में विभाजित करें। एक कंपोनेंट जो hardware से डील करता है, एक रूटीन कंपोनेंट जो बाकी सिस्टम से डील करता है। टेस्ट करने के लिए रूटीन को स्ट्रक्चर करें जिससे hardware पर आधारित कंपोनेंट ए hardware से मुक्त पार्ट बी को कॉल करता है। कंपोनेंट बी को सी लैंग्वेज में लिखो जिससे टेस्ट स्कैफोल्ड इसे कॉल कर सके। टाइमर इंटरप्ट रूटीन की कॉलिंग। स्कैफोल्ड के इवेंट्स की टाइमिंग में रुकावट से बचने के लिए टेस्ट स्कैफोल्ड रूटीन को इस तरह डिजाइन करें कि यह टाइमर इंटरप्ट रूटीन को सीधे कॉल करे, न कि होस्ट एनवायरनमेंट के अन्य भागों को। इस तरह स्कैफोल्ड को टेस्ट में इवेंट्स के सीक्वेंस पर नियंत्रण रहता है जो टाइमर इंटरप्ट स्क्रिप्ट फाइल्स और आउटपुट फाइल्स के बीच में आना चाहिए। स्कैफोल्ड को एक क्रम या बार-बार सिस्टम टेस्ट करने देने के लिए एक स्क्रिप्ट फाइल लिखें, कमांड और पैरामीटर्स की जो टेस्ट का नियंत्रण करें। स्क्रिप्ट फाइल को पार्स करें जो एक आउटपुट फाइल में टेस्ट सिस्टम कमांड या पैरामीटर और डायरेक्ट आउटपुट इनपुट स्क्रिप्ट और आउटपुट लाइंस के मिश्रण पर आधारित है। स्क्रिप्ट की कमांड स्कैफोल्ड को B software independent S W I N D P component में रूटीन कॉल करने के लिए प्रेरित करती है।
अधिक उन्नत तकनीक। स्कैफोल्ड को स्वचालित रूप में घटनाओं के क्रम को कंट्रोल करने के लिए तैयार करना, जैसे प्रिंटर के इंटरप्ट को कई बार कॉल करना, परंतु स्वाम्पिंग से बचने के लिए नियंत्रित रूप में कॉल करना। स्वचालित रूप से बटन इंटरप्ट रूटीन को नियंत्रित कर स्कैफोल्ड को स्वचालित रूप से रिक्वेस्ट को आउटपुट लाइन भेजने के लिए बनाएँ, जिसके कारण एक के बाद एक बटन प्रेस होंगे और hardware से अगली आउटपुट लाइन प्राप्त हो सके। प्रिंटर इंटरप्ट रूटीन। इस तरह hardware से इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर स्कैफोल्ड द्वारा नियंत्रित किया जाता है, जहाँ बटन इंटरप्ट स्विच की तरह काम करता है। स्कैफोल्ड में सॉफ्टवेयर इंडिपेंडेंट कोड के कई उदाहरण हो सकते हैं और स्कैफोल्ड उदाहरणों के बीच संचार का नियंत्रक के रूप में कार्य करता है, जहाँ प्रत्येक उदाहरण स्कैफोल्ड द्वारा कॉल किया जाता है जब hardware इंटरप्ट होता है, जैसे स्कैनर या कैश रजिस्टर। इस तरह स्कैफोल्ड hardware, स्कैनर या रजिस्टर को सिमुलेट करते हुए सॉफ्टवेयर इंडिपेंडेंट कोड के कॉल किए गए उदाहरण को संचार सेवाएँ प्रदान करता है। GDB remote serial protocol. GDB remote serial protocol GDB को रिमोट या दूरी से किसी भी टारगेट को कनेक्ट करने की अनुमति देता है। जीडीबी आरएसपी क्लाइंट की तरफ़ को इंप्लीमेंट करता है, जबकि टारगेट की तरफ़ से आरएसपी सर्वर को इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत है। उदाहरण के लिए जीडीबी सर्वर आरएसपी के लिए संचार चैनल एक सीरियल या टीसीपी या आईपी कनेक्शन हो सकता है। पैकेट एक्नॉलेजमेंट प्रत्येक पैकेट एकल या सिंगल कैरेक्टर से एक्नॉलेजमेंट होना चाहिए। प्लस संतोषजनक संकेत के लिए, माइनस विफल और दोबारा से ट्रांसमिशन को संकेत करने के लिए अनुरोध या रिक्वेस्ट। इंटरप्ट जीडीबी सर्वर प्रसारण कैरेक्टर शून्य बाय शून्य तीन पैकेट के बीच में इंटरप्ट कर सकते हैं। जीडीबी सर्वर इंटरप्ट को अनदेखा कर सकते हैं। आरएसएस पैकेट मानक remote debug. Remote target command में आरएसएस पैकेट्स, लोड कमांड में आरएसएस पैकेट्स, स्टेप कमांड में आरएसएस पैकेट्स।